हालो डियर फ्रेंट्स वेलकम बैक टो अग्री कल्चिरल साइंसेस मैसल फालुक जेदी सो दोस्तों आज हम बात करेंगे सोल क्रॉपिंग के बारे में या उसे सॉलिड प्लांटिंग कहते हैं क्या है यह वर्ड और क्या है इनकी डेफिनिशन करेंगे क्रॉपिंग क्या है मोन इसको जानना और dice just the stock motto कि इसके प्रेंट होता है इसमें दोस्तों क्या होता है कि इसमें आप एकी वराइटी को एक ही वराइटी को आप बार-बार जो है एक ही लैन पर आप क्या कर रहा होता हैं ? कल्टिवेट कर रहा होता है और उसकी डेंसिटी यह नॉर्मल होती है जोस्तों यह आप जो टर्मिनलोजी है यह जो टर्म्स जो मैंने यूज किये हैं यह आपको ध्यान रखना बहुत जुर आप यह समझे कि वन वराइटी कि कौन सी वराइटी वन वराइटी यह टम जो भी उसकर रहा है पूर वराइटी जो है प्योर श्रम नदस तरिफ एक वराइटी का हम पूरे फील्ड में यूज करते हैं एक नॉर्मल डेंसिटी पर ठीक है एक पटिक्लर टाइम प्लेस पर ने क्रापिंग इसकी में तरीके से एक प्लान है इसा पको सन्जétais को योजना होत नोöttा है फ अपने क्रॉप को रेस करते हैं यह कहें करते हैं यह हमार जिसमें के हमारा यह होता है कि हम maximum return हमको मिले मतलब maximum हमको जो है और पूट मिले और से हमारी economic condition अच्छी हो without impeding the soil health मतलब बिना soil health को इधा उधर किये डिस्टर्ब किये जैसे कि इन सबको maintain करते हुए जैसे आप करें sustainable जो point of view है वो लेकर हम चल रहे हैं देखिए दोस्तों यहां पर जो factors होते हैं को determine करने के लिए soil fertility और crop yield होते हैं इन दोनों factors के according हैं अपनी cropping scheme को जो है प्लान करते हैं और इसमें कुछ factors हैं जैसे के रोल प्ले करते हैं यह बहुत बड़े factors होते हैं आपके cropping scheme को decide करने के लिए आपके cropping scheme को follow करेंगे फदर कोई भी crop को cultivate करने के लिए जोस्तों अब हम बात करते हैं monoculture जिसका आपको इंतजार था काफी टाइम से कि difference क्या है soil cropping या solid planting में या monoculture में देखिए दोस्तों monoculture को आप single cropping ही बोलते हैं या फिर कहें monocropping भी बोलते हैं यह भी पूछा था याद रखिए इसको देखिए उस्तों वहां पर आपने बात की थी क्या करने वराइटी आप डजन मैंतर मतलब वराइटी आप जो है इतना डिपेंड नहीं कर रही है वराइटी को रिजिटेंट अफ रूल नहीं कि आपको वराइटी कहीं नहीं है अगर आप राइटी चेंज भी करते हैं तो यह होगा आपका बट वहीं जो आप वहां बात कर रहेते हैं हम सोल क्रॉपिंग में तो वहां देखिए हमने एक टमर्जी उसकी थी कि वर वराइटी अलोन बट वहां पर क्या है यहां पर आप मल्टिपल वराइटी को यूज कर सकते हैं मोन कल्चर में जैसे कि दोस्तों इसका एक्जम्पल समझें ग्रोइंगा वीट एर अफटरी ऑन दो सेम पीस आफ लैंड विदाओ चेंजिंग फील आज वेलास क्रॉप बीना फील को चेंज किया हुए और क्रॉप को चेंज किया हुए सेम क्रॉप रहेगी और फील भी चेंज नहीं होगी दोस्तों इसे करते हैं मोन कल्चर द क्राइब क्रॉपिंग फैश्टम है अंडर में यह अगर आपको लगता है कि आपको इससा नॉलीज मिल रही है आपको समझ में आ रहा है टॉपिक आपका किलीर हो रहा है पूरा वीडियो को लाइक और शेयर जुरू करें अपने फ्रेंट के साथ और दोस्तों आप टेलेग्राम चैनल पर ज़रूर एड़ हो जाएं यहां पर मैं जो है डेली कुछ कराता हूं जो है डेली पांच से च्छे जो है कुछन देता हूं जो कि काफी इंपोर्टेंट होते हैं तो इस नेम को इस्टाग्राम यूजर नेम मुझे आप यहां से चाहिए कोई भी क्यों आप मुझे है कोई भी प्रावल्म हो ना कि क्यों एजूकेशन से रेटर कोई भी दिखा थो आपको क्यारीर से रेटर वह भी आप मैंसे पूँछ सकते हैं तो थैंक्यू फ्रेंड्स वर वाचिंग नवी तो दो दो